Hello everyone, welcome to WsCube Tech, myself Deep और हम लोग पढ़ रहे हैं C Programming. फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में अगेन हम लोग बात करने वाले हैं पॉइंटर के बारे में। पॉइंटर वाकई में ना केवल एक वास्ट टॉपिक है बल्कि बहुत कॉम्प्लिकेटेड भी है। इसीलिए हम लोगों ने क्या किया है कि आपके लिए पॉइंटर को स्टेप बाय स्टेप समझाने की कोशिश की है। तो पहले वाले वीडियो में हमने बताया था कि व्हाट इज एड्रेसेस, है ना, मेमोरी में एड्रेसेस कैसे होते हैं। सेकंड वीडियो में बात करी थी कि पॉइंटर करता क्या है, ठीक है, और पॉइंटर में किस तरह से हम लोग एड्रेसेस स्टोर करते हैं। फिर हमने थर्ड वीडियो में बात की थी कि उसको किस तरह से इनिशियलाइज किया जाता है, ठीक है, उस तरह से। फिर हमने रेफरेंसिंग डी रेफरेंसिंग ऑपरेटर की बात की थी कि ये पॉइंटर के साथ में किस तरह से अप्लाई करेंगे हम लोग। आज जो हम लोग बात करने वाले हैं दोस्तों, वो बात करने वाले हैं पॉइंटर की साइज को लेकर। अब जो पॉइंटर की जो साइज होती है दोस्तों, ये कांस्टेंट होती है। मतलब आप समझ नहीं पा रहे होंगे कि क्या कहना चाह रहा हूँ मैं। मैं ये कहना चाह रहा हूँ कि भाई पॉइंटर चाहे कोई भी ले ले, आप इंटीजर पॉइंटर ले ले, चाहे फ्लोट पॉइंटर ले ले, चाहे आपका करेक्टर पॉइंटर हो, साइज हमेशा सेम आती है। और ये जो साइज है ये कंपाइलर टू कंपाइलर या फिर आपके सिस्टम टू सिस्टम वेरी करती है। तो ये बड़ा कंफ्यूजिंग होने वाला है, तो इसको थोड़ा सा ध्यान से देखिएगा क्योंकि इसका आंसर मशीन टू मशीन या फिर कंपाइलर टू कंपाइलर वेरी करता है। तो आप इसको थोड़ा सा अच्छे से इस टॉपिक को देखिएगा और काफ़ी बड़े क्वेश्चन इस पर बनते हैं। आखिर साइज की इंपॉर्टेंस क्या है, ठीक है, ये भी हम लोग इस वीडियो में बात करेंगे। तो चलिए शुरुआत करते हैं पॉइंटर की साइज को लेकर। तो दोस्तों हमने ये देखा था लास्ट वीडियो में कि जो पॉइंटर होते हैं उनको किस तरह से बनाते हैं, ठीक है। तो मैं आपको यहाँ पर कुछ पॉइंटर बना के दिखाता हूँ। तो हम लोग लिखेंगे दोस्तों इंटीजर एस्ट्रिक पी, तो ये मेरा बन गया एक इंटीजर पॉइंटर। तो पी जो है, पी एक इंटीजर पॉइंटर है, इसका मतलब पी में किसी भी इंटीजर वेरिएबल का एड्रेस डाला जा सकता है। फिर मैं बात करूंगा फ्लोट एस्ट्रिक क्यू की। तो क्यू जो है वो एक फ्लोटिंग पॉइंटर है, इसका मतलब क्यू में आप किसी भी फ्लोट वेरिएबल का कोई भी एड्रेस डाल सकते हैं। और वहीं एक और एग्जांपल ले लेता हूँ, वैसे आप बहुत से एग्जांपल ले सकते हैं लेकिन मैं कुछ सेलेक्टेड एग्जांपल ले रहा हूँ, ठीक है। आर की बात कर रहा हूँ, तो आर जो है, आर एक करेक्टर पॉइंटर है, इसका मतलब आर के अंदर आप किसी भी करेक्टर वेरिएबल का एड्रेस डाल सकते हैं। यहाँ तक तो हमने पढ़ लिया। फिर हमने ये भी पढ़ा था कि जब ऐसा लिखते हैं तो बिहाइंड द स्क्रीन यहाँ पर एक पॉइंटर पी बनेगा और एक अलाइज मतलब एक नाम बनेगा एस्ट्रिक पी। तो पॉइंटर करता क्या है, पॉइंटर नाम देता है किसको, वेरिएबल को, या ऐसी मेमोरी को जिसका कोई नाम नहीं हो तो उसको भी हम लोग नाम दे सकते हैं, और अगर उसका ऑलरेडी कोई नाम है मेमोरी का तो भी आप उसको दोबारा एक नया नाम दे सकते हैं। तो इसे बोलते हैं अलाइजिंग करना, ठीक है। तो आप अलाइज कर सकते हैं अपने किसी भी वेरिएबल को या किसी भी मेमोरी को। तो दोस्तों यहाँ पर जब करेंगे तो पी तो बनेगा पॉइंटर और ये बनेगा अलाइज, ठीक है। ये एक नया नाम बनेगा जो आप किसी इंटीजर वेरिएबल को दे सकते हैं, ठीक है। तो किस इंटीजर वेरिएबल देंगे, जिसका एड्रेस पी में जाएगा, तो पी क्या करेगा, उस इंटीजर वेरिएबल को एक नया नाम दे देगा एस्ट्रिक पी से। उसी तरह से अगर मैं इसकी बात करूं तो इसके बिहाइंड द स्क्रीन दो चीज हमें पढ़नी होगी, एक तो क्यू और एक एस्ट्रिक क्यू। क्यू अगेन एक पॉइंटर होगा ठीक है, और ये होगा हमारा अलाइज। मतलब आप जब इस क्यू के अंदर किसी फ्लोटिंग वेरिएबल का एड्रेस डालेंगे तो उस फ्लोटिंग वेरिएबल को एक और नाम मिल जाएगा, एक और अलाइजिंग हो जाएगी उसकी, वो हो जाएगी एस्ट्रिक क्यू। ठीक है, फिर हम लोग बात करते हैं एस आर की। तो यहाँ पर एक आर नाम का क्या बनेगा दोस्तों, पॉइंटर बनेगा, और यहाँ पर अलाइजिंग जो होगी वो क्या होगी, एस्ट्रिक आर. ठीक है, ये अलाइज हो गया हमारा। तो दोस्तों ये जो है अलाइज, ठीक है, ये एक नया नाम है जो कि हम लोग किसी वेरिएबल को देना चाहते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर पॉइंटर जो है, चाहे पॉइंटर इंटीजर पॉइंटर हो, चाहे वो फ्लोटिंग पॉइंटर हो, चाहे वो करेक्टर पॉइंटर हो, तो मैं इनके नाम भी लिख देता हूँ। तो पी क्या है, पॉइंटर है, कैसा पॉइंटर है, इसको हम लोग कहेंगे इंटीजर पॉइंटर। ठीक है, क्यू की मैं बात करूँ तो क्यू क्या है, एक फ्लोटिंग पॉइंटर। ठीक है, अगर मैं आर की बात करूँ तो आर कैसा है, एक करेक्टर पॉइंटर। ठीक है, अब इसको समझते हैं कि इंटीजर पॉइंटर का मतलब क्या है। तो ये जो पी है वो किसी इंटीजर वेरिएबल का एड्रेस स्टोर कर सकता है। ठीक है, तो मैं लिख दूं can store address of any integer variable, ये किसी भी इंटीजर वेरिएबल का एड्रेस स्टोर कर सकता है। उसी तरह से ये फ्लोटिंग वेरिएबल पॉइंटर है या फ्लोट पॉइंटर है, तो ये क्या करेगा, ये can store address of address of any float variable, कोई भी फ्लोट वेरिएबल होगा उसका एड्रेस में आराम से पकड़ा जा सकता है। उसी तरह से करेक्टर पॉइंटर का मतलब क्या होता है, तो जो आर है वो आपका स्टोर कर सकता है, कैन स्टोर, ठीक है, can store address of address of any character variable. ठीक है, तो आप लोग देख रहे हैं कि भाई पॉइंटर के बारे में मैंने सारा आपको बता दिया कि क्या क्या स्टोर कर सकता है और किस तरह का है। तो पॉइंटर आपका यहाँ पर पी है, यहाँ पर क्यू है, यहाँ पर आर है। और जब ये किसी का एड्रेस स्टोर कर लेता है तो पॉइंटर उसको एक नया नाम दे देता है। जिसका भी एड्रेस स्टोर करेगा, जिस लोकेशन को स्टोर करेगा, उसको एक नया नाम दे देगा, उसको एक अलाइज कर देगा। तो यहाँ पर नया नाम क्या है, एस्ट्रिक पी, यहाँ पर नया नाम क्या है, एस्ट्रिक क्यू, और यहाँ पर क्या है, एस्ट्रिक आर. तो ये दोस्तों ये अलाइजिंग है। ठीक है, अब मैं आता हूँ पॉइंटर की साइज को लेकर। तो दोस्तों जो पॉइंटर की साइज होती है तो वो पॉइंटर पकड़ता क्या है, आप सोचे, चाहे ये पॉइंटर हो, चाहे ये पॉइंटर हो, ये पॉइंटर हो, ये हमेशा किसी ना किसी एक बाइट का एड्रेस पकड़ता है, जिसे हम लोग कहते हैं स्टार्टिंग एड्रेस। ठीक है, तो मैं आपको थोड़ा समझा भी देता हूँ, यहाँ से मैं हटा देता हूँ ना, ये ये आपको समझ में आ गया तो इसको हम लोग हटा देते हैं यहाँ से। ठीक है, तो सिंपली मैं इसको अब थोड़ा सा शॉर्ट में लिख रहा हूँ। ये क्या है? पॉइंटर, ये भी क्या है? पॉइंटर, और ये भी क्या है? पॉइंटर। ठीक है, आपको मैंने पूरा एक्सप्लेन कर दिया है। अब हम लोग उसको शॉर्ट में लिख देते हैं ताकि बोर्ड पर थोड़ी सी जगह मिल जाए। ठीक है, अब मैं थोड़ा सा छोटा सा प्रोग्राम बना के दिखता हूँ। मैंने लिखा integer a equal to five. ऐसा कर देने से ए बन जाएगा मेमोरी के अंदर कितने बाइट का? चार बाइट का। क्योंकि इंटीजर जो है हमारे नए वाले सिस्टम पर, जो मेरा जो नया कंपाइलर है जिसको कोड ब्लॉक है, उसके अंदर साइज लेता है चार बाइट। अगर आप टर्बो काम ले रहे हैं तो वहाँ इसकी साइज आएगी दो बाइट। इंटीजर डाटा टाइप की साइज बदलती है, ये हम लोग बहुत बार डिस्कस कर चुके हैं दोस्तों। ठीक है, तो यहाँ पर चार बाइट होंगी। ठीक है, चार byte, one two three four byte. ठीक है, अब इन चार बाइट में पाँच के बाइनरी बनाकर डाल देंगे। तो मैं ये मान लेता हूँ कि पाँच की बाइनरी आपको बनाने आती है और आपने इसमें डाल दिया है। ठीक है, अगर आपको नहीं पता पाँच की बाइनरी कैसे बनाते हैं तो आप प्रीवियस वीडियो देखिएगा जिसके अंदर मैंने आपको हर नंबर की बाइनरी बनाना आपको सिखाया था। ठीक है, अब हमारे पास में कंप्यूटर के अंदर जितनी भी बाइट होती है हर बाइट का एक पर्टिकुलर एड्रेस होता है। ठीक है, वो होता है हेक्साडेसिमल फॉर्म में। किस वाली फॉर्म में होता है? हेक्साडेसिमल में। बट समझने के लिए मैं इसको एक नंबर की फॉर्म में ले लेता हूँ। ठीक है, ये मेरा हंड्रेड है, ये मेरा हंड्रेड एंड वन है, ये हंड्रेड एंड टू है और ये हंड्रेड एंड थ्री है। तो इंट ए लिखेंगे तो वहाँ पर चार बाइट अलोकेट होगी और चारों बाइट के अंदर हमारे पाँच की बाइनरी बनकर चली जाएगी। ठीक है, और ये काम कौन करता है? ये काम वेरिएबल बनाने का काम जो है वो मेमोरी में होता है और मेमोरी पर कंट्रोल रहता है हमारे ओएस को, जिसको हम लोग कहते हैं कंसोल। तो हमारा कंपाइलर में जब हमने ये लाइन लिखी तो कंपाइलर सिर्फ ओएस से रिक्वेस्ट करता है कि ओएस भाई मेरे लिए ए नाम का वेरिएबल बना दे जिसकी साइज रहेगी चार बाइट और उसमें वैल्यू डाल देना तो पाँच के बाइनरी, और ओएस ये काम कर लेता है। अब ओएस वापस कंफर्म तो करेगा ना कंपाइलर को कि भाई बना के नहीं बना। तो ओएस क्या करता है, जहां से इस मेमोरी की शुरुआत हुई है, जहां से बाइनरी डालना शुरुआत करती है, जैसे कि हंड्रेड से, तो ये वो डाल देगा एंड ए में, हाँ है ना, एंड ए में डाल दिया। अब इस एंड ए को किसको दे देगा, हमारे कंपाइलर तक पहुंचा देगा, ताकि कंपाइलर जान सके कि भाई किस लोकेशन पर ए को बनाया गया है। ठीक है, तो हमारे प्रोग्राम के अंदर हम लोग ए भी काम में ले सकते हैं एंड ए भी काम में ले सकते हैं। ठीक है, तो हमें बाकी वालों से कोई मतलब नहीं है, हमें सिर्फ स्टार्टिंग एड्रेस से मतलब होता है। ठीक है, तो मैं इसको शॉर्ट में अगर छोटा सा बनाना चाहूँ तो मैं ये कहूँगा कि ए बन गया भाई चार बाइट का, जिसके अंदर पाँच की बाइनरी है, और उसका जो भी स्टार्टिंग एड्रेस होगा वो किसमें, एंड ए में। तो एंड ए में क्या है, किसी एक बाइट का एड्रेस ही तो है स्टार्टिंग एड्रेस। ठीक है, फिर मैं ये लिखता हूँ यहाँ पर, यहाँ मैं लिखता हूँ float b equal to six point five. ऐसा करेंगे तो अगेन आपके पास बी बन जाएगा। शॉर्ट में जैसे ये समझाया मैंने शॉर्ट में, वैसे हम लोग शॉर्ट समझ रहे हैं। वहां पर हम लोग सिक्स पॉइंट फाइव की बाइनरी डाल देंगे और ये कितने बाइट का बनेगा, ये भी चार बाइट का बनेगा, क्योंकि फ्लोट की साइज चार बाइट होती है। और चार बाइट में से केवल एक ही एड्रेस हमें चाहिए, वो है स्टार्टिंग एड्रेस, वो चला जाएगा एंड बी में। तो ये चार बाइट का है, ये भी चार बाइट का है। ठीक है, अब मैं एक और ले लेता हूँ दोस्तों, डबल, क्या ले लेता हूँ, डबल सी।
ठीक है, इसमें एफ लगा के डालना होता है, इसमें हमने सिंपली एक डबल डालना है। ऐसा करेंगे तो हमारा कंपाइलर सी नाम का एक वेरिएबल बनाएगा, कितने बाइट का, आठ बाइट का, और आठ एड्रेस की जगह वो केवल स्टार्टिंग जो एड्रेस होगा वो एंड सी में डाल देगा और इसमें वैल्यू डाल देगा सिक्स पॉइंट फाइव। तो आप देख रहे हैं, चाहे वेरिएबल इंटीजर हो, चाहे वो फ्लोट हो, चाहे डबल हो, ठीक है, इन तीनों केस में हमें केवल स्टार्टिंग एड्रेस जो एक बाइट का एड्रेस होता है उसी को पकड़ना पड़ता है। यहाँ पर तीन एड्रेसेस हमारे बिल्कुल काम के नहीं है, चार में से एक काम मिलेंगे, यहाँ से भी चार में से एक काम मिलेंगे, तीन हमारे काम के नहीं है। यहाँ आठ में से हम लोग केवल एक काम मिलेंगे, बाकी सात हमारे काम के नहीं है। तो अल्टीमेटली एंड ए में एक एड्रेस है, एंड बी में भी एक एड्रेस है, एंड सी में भी एक एड्रेस है। तो ये जो एड्रेस है जो हम लोग पॉइंटर में डालेंगे, अब आप देख रहे हैं चाहे वेरिएबल कोई भी हो, उनके जो एड्रेसेस हैं सब एक एक बाइट के एड्रेस है और हर बाइट का जो एड्रेस होता है वो सबका फिक्स ही होगा। कैसे? जैसे कि ये इस, इसके जो एड्रेस है, मान ले तो ये हंड्रेड वाली लोकेशन पर है, ये टू हंड्रेड वाली लोकेशन पर है, ये थ्री हंड्रेड वाली लोकेशन पर है। तो हर एड्रेस दोस्तों आपके पास में सिंगल बाइट का एड्रेस पकड़ रहे हैं ना हम लोग, तो सिंगल बाइट का एड्रेस यहाँ पर की लेंथ मान लेता हूँ कि उस एड्रेस की लेंथ है यहाँ पर आठ बाइट। तो हमारे कंप्यूटर में एक एड्रेस जो होता है, किसी भी एक पर्टिकुलर बाइट का जो एड्रेस होता है वो कंप्यूटर कंप्यूटर वेरी करता है। तो दोस्तों अगर आप लोग टर्बो काम में ले रहे हैं, ठीक है, तो आपको एड्रेसेस मिलेंगे दो दो बाइट के, मतलब कोई भी एक एड्रेस आप पकड़ेंगे, ठीक है, चाहे वो किसी भी तरह का हो वेरिएबल, हमें सिर्फ एक एड्रेस से मतलब है, स्टार्टिंग एड्रेस है, वो स्टार्टिंग एड्रेस जो भी होगा वो दो बाइट का ही होगा। और वहीं मैं अगर बात करूं कोड ब्लॉक में, अगर आप ये प्रोग्राम बनाते हैं तो आपको मिलेगा आठ बाइट का एड्रेस, और अगर आप कोई और कंपाइलर काम में ले रहे हैं, इट मे बी पॉसिबल कि वो आपको चार बाइट का एड्रेस दे दे। तो ये जो एड्रेस है, एक सिंगल एड्रेस कितनी साइज का होता है वो फिक्स होता है हर कंप्यूटर के लिए। तो या किसी कंप्यूटर में ये दो दो बाइट के एड्रेस होंगे सारे के सारे, किसी कंप्यूटर में ये चार चार बाइट के होंगे और किसी कंप्यूटर में आठ आठ बाइट के होंगे। ये डिपेंड करता है कंप्यूटर के आर्किटेक्चर पर। पर एक एड्रेस अगर आठ बाइट का है तो दूसरा भी आठ बाइट का होगा, तीसरा भी आठ बाइट का होगा, चौथा भी आठ बाइट होगा, मतलब वो एड्रेसेस सब एक ही साइज के होते हैं। ठीक है, यहाँ तक आपको समझ में आ गया। तो हर मेमोरी का एक, पूरी जो मेमोरी होती है रैम या मेमोरी, वो डिवाइड रहती है बाइट्स में। हर बाइट का एक एड्रेस होता है और उसकी लेंथ जो होती है एड्रेस की वो फिक्स होती है हर कंप्यूटर के लिए। तो मैं यहाँ बात करूँगा कोड ब्लॉक की, लेटेस्ट कंपाइलर के वर्जन की हम लोग बात करते हैं। यहाँ पर कोड ब्लॉक की बात करूँगा मैं। तो कोड ब्लॉक में जैसे कि मेरी मेरी जो मशीन है, मेरा जो कंप्यूटर है वो सिक्सटी फोर बिट है। तो हमारी जो रैम है, रैम के जो अंदर बाइट्स है उनका एक एड्रेस है, वो जो एड्रेस है वो आठ बाइट का होता है। कितने बाइट का? आठ बाइट। अगर उसको स्टोर करना है तो मुझे आठ बाइट चाहिए होगी। ठीक है, तो यहाँ देखिए, यहाँ पर भी आपके पास एक एड्रेस है वो भी आठ बाइट का है, यहाँ पर भी आपके पास स्टार्टिंग एड्रेस है वो भी आठ बाइट का है, यहाँ पर भी आपके पास स्टार्टिंग एड्रेस है वो भी आठ बाइट का है। मतलब एड्रेस कोई भी ले लें आप, चाहे वो किसी भी चार बाइट के एक स्टार्टिंग पकड़ लें, इंटीजर का एड्रेस पकड़ लें, चाहे वो फ्लोट का एड्रेस पकड़ लें, चाहे वो किसी का भी पकड़ लें, पकड़ तो हम लोग एक स्टार्टिंग एड्रेस रहे हैं और एक एड्रेस पकड़ रहे हैं। एक एड्रेस कितनी बाइट का होता है? आठ बाइट का। इसका मतलब है पॉइंटर को पहले से ही पता है कि उसकी साइज कितनी होने वाली है। तो दोस्तों कहने का मतलब ये था कि पॉइंटर चाहे जैसा भी आप बना लें, ठीक है, पॉइंटर चाहे आप जैसा भी बना लें उसकी साइज फिक्स होती है। तो टर्बो में देखेंगे तो पॉइंटर हमेशा दो बाइट का ही बनेगा, और अगर मैं कोड ब्लॉक की या लेटेस्ट मशीन की बात करूँ सिक्सटी फोर मशीन की, तो पॉइंटर की साइज हमेशा आठ बाइट ही आएगी, चाहे आप कोई भी पॉइंटर बना लें, कैसा भी पॉइंटर बना ले, हमेशा क्या आएगी, एट बाइट ही आएगी, क्योंकि ये जो सिंगल एड्रेस पकड़ रहा है उस एड्रेस की जो लेंथ है वो एट बाइट होता है। क्या आपको ये चीज़ समझ में आई होगी? आई थिंक, क्योंकि बहुत आसान है। वापस एक और मैं आपको रिवाइज करा देता हूँ। मेरा जो कंप्यूटर है सिक्सटी फोर बिट मशीन है मेरी, ठीक है, इसमें मेमोरी जो होती है वो बाइट्स में बटी रहती है, ठीक है। अब बाइट्स में बटी हुई हर बाइट का एक एड्रेस होता है जो कि हेक्साडेसिमल में लिखा जाता है। सपोज करो मैंने लिख दिया एफ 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 वन, यहाँ क्या लिख दिया zero X F F F two, ठीक है, इस तरह से ही चलते हैं। तो ये जो एड्रेस है, मान लो तो मैं वेरिएबल चाहे यहाँ से एक बाइट का बने, चाहे चार बाइट का बने, चाहे दस बाइट का बने, चाहे वो कितनी बाइट का बने, हमें केवल स्टार्टिंग एड्रेस से मतलब होता है, ठीक है भाई दोस्तों। तो चाहे ये एड्रेस हो चाहे ये एड्रेस हो, हर एड्रेस आपका, अगर आप इसको एड्रेस को पकड़ना चाहते हैं तो ये एड्रेस कितना बड़ा होगा, ये एड्रेस बड़ा होता है आठ बाइट का, ठीक है। तो मेरे मशीन पर ये एड्रेस आठ बाइट का आता है। इसी वजह से मेरे कंपाइलर में जब भी पॉइंटर मैं बनाऊंगा, पॉइंटर एड्रेस पकड़ेगा और एड्रेस की साइज होती है आठ बाइट। इसी वजह से मेरे पास में अपने पॉइंटर की साइज भी क्या बनेगी, आठ बाइट बनेगी। अब मैं आपको इसको एक एग्जांपल से आपको एक्सप्लेन करता हूँ, ठीक है, उस एक एग्जाम्पल से आपको समझ में आ जाएगा। तो दोस्तों मैंने यहाँ पे एक वेरिएबल बनाया है इंटीजर ए, ठीक है, जिसकी वैल्यू मैंने कर दी है पाँच। यहाँ एक और वेरिएबल बनाया मैंने डबल बी, जिसकी वैल्यू मैंने कर दी सिक्स पॉइंट फाइव, ठीक है। फिर मैंने दो पॉइंटर भी बनाए, यहाँ बनाया एक इंटीजर पॉइंटर पी और यहाँ बनाया मैंने एक double pointer double pointer Q, ठीक है। अब इसके बिहाफ पर हमारे पास में ए बनेगा, कितने बाइट का होगा, ये चार बाइट का होगा, ठीक है। और हमारे इसके अंदर वैल्यू क्या होगी, फाइव होगी। अब इसका जो भी स्टार्टिंग एड्रेस होगा, यहाँ पर चार बाइट में चार एड्रेसेस होंगे और जो भी स्टार्टिंग एड्रेस होगा वो एंड ए में आ जाएगा। तो इसके अंदर केवल एक ही एड्रेस पड़ा है, वो भी स्टार्टिंग। उसी तरह से दोस्तों उसी तरह से दोस्तों यहाँ हमारे पास में बी बनेगा, बी बनेगा आठ बाइट का, हमें आठ एड्रेसेस मिलेंगे, लेकिन हमें केवल स्टार्टिंग एड्रेस से मतलब है जो कि एंड बी में है और उसके अंदर वैल्यू क्या है सिक्स पॉइंट फाइव, ठीक है। चलिए यहाँ मेरे पास में पी है, अब पी के अंदर दोस्तों मैं ए का एड्रेस डाल रहा हूँ और क्यू के अंदर दोस्तों मैं बी का एड्रेस डाल रहा हूँ, ठीक है। और एड्रेस नहीं भी डालूं तो भी कोई फर्क नहीं पड़ता। चलो मैं एक और एड्रेस नहीं डाल के दिखाता हूँ आपको कि क्या होने वाला है, ठीक है। फिर मैं यहाँ पर लिखता हूँ नेक्स्ट, आप इसको नीचे लिखिएगा दोस्तों, बोर्ड बोर्ड पर जगह नहीं मिल रही इसलिए मैं साइड में लिख रहा हूँ। Print F size of, अब आप इसको अच्छे से देख लीजिएगा, मैंने यहाँ लिखा परसेंट डी, क्योंकि साइज ऑफ हमको हमेशा एक इंटीजर नंबर देता है, तो इंटीजर नंबर के लिए हमेशा हम लोग परसेंट डी लगाते हैं। वैसा अगर आप देखना चाहें कि साइज ऑफ एक्चुअली में देता क्या है, तो साइज ऑफ आपको देगा लॉन्ग लॉन्ग अनसाइंड इंट, मतलब आप यहाँ पर एल एल यू लिखेंगे तो ज़्यादा परफेक्ट रहेगा, ठीक है। तो ये तो है एक एडवांस, जो भी एडवांस लेवल के हैं या जो प्रोफेशनल हैं उनके लिए हम लोग यहाँ पर एल एल यू लिखते हैं। अभी हम लोग सिर्फ समझ रहे हैं, पॉइंटर पर ध्यान दे रहे हैं दोस्तों, ठीक है। तो हमें पॉइंटर के लिए परसेंट डी लगाएंगे तो भी कोई दिक्कत नहीं आएगी, चल जाएगा काम। तो अब मैं लिखता हूँ ए की साइज, यहाँ पर ये चेक कर रहे हैं कि ए की साइज क्या है, तो ए की साइज क्या आएगी दोस्तों, चार बाइट। तो अगर मैं ए की साइज देखना चाहूँ, सबकी साइजेस देख रहा हूँ, ठीक है, ए की साइज देखना चाहता हूँ मैं, तो ए की साइज आप कहेंगे सर आएगी चार बाइट, ठीक है। और अगर मैं यहाँ पे बी के देखना चाहूँ साइज, तो बी किस तरह का भाई, बी कितने का बना हुआ है, बी आठ का बना हुआ है, तो बी की साइज आ जाएगी आठ बाइट। अब मैं देखता हूँ एंड ए की साइज, तो इसमें क्या है, इसमें स्टार्टिंग एड्रेस है, जो हमने यहाँ पर चार बाइट ली है, चारों बाइट का जो भी स्टार्टिंग एड्रेस होगा, एक ही एड्रेस होगा, उसकी साइज देगा ये कि भैया एंड ए में एक एड्रेस है, उस एड्रेस की साइज कितनी है, तो हमारे पास आंसर मिलेगा मुझे एंड ए का आंसर मिलेगा आठ बाइट। उसी तरह से अगर मैं लिखूँ एंड बी, तो ये भी एक एड्रेस ही तो है, सिंगल एड्रेस, इसकी साइज क्या होगी, आठ बाइट। इससे फर्क नहीं पड़ता कि वेरिएबल किस टाइप का, हमें सिर्फ उस एड्रेस से मतलब है, और एड्रेस हमेशा आठ बाइट का रहता है, ठीक है। और उसी तरह से मैं यहाँ आकर चेक करता हूँ कि पी की साइज क्या है। अभी मैंने पी में कुछ डाला भी नहीं है दोस्तों, फिर भी हम लोग पी की साइज चेक कर सकते हैं। तो पी की साइज चेक करेंगे तो पी जो होगा, पी की साइज आएगी आठ बाइट, और क्यू की भी क्या आएगी, आठ बाइट। क्यों? क्योंकि पी और क्यू एड्रेस स्टोर करते हैं और एड्रेस की साइज हमेशा फिक्स रहती है। तो आपको समझ में आया होगा कि पॉइंटर चाहे कैसा भी बना ले, इंटीजर पॉइंटर हो, चाहे फ्लोट पॉइंटर हो, चाहे वो करेक्टर पॉइंटर हो, पॉइंटर की साइज हमेशा फिक्स रहती है। या तो ये आपकी सिस्टम पर चेक कर लीजिएगा कितनी आ रही है। अब मेरे सिस्टम पर ये आठ आ रही है, टर्बो वाले पर दो आएगी, किसी में चार आएगी, ठीक है। तो ये कंपाइलर टू कंपाइलर और मशीन टू मशीन वेरी कर सकता है, तो इसका आपको ध्यान रखना है। ऐसा नहीं कि मैंने अगर बोल दिया आठ बाइट तो आपको ही आठ बाइट ही मिलेगा, ऐसा नहीं है। वो आपकी मशीन कौन सी है, ठीक है, कितने बिट का कंप्यूटर है, कंपाइलर कौन सा ले रहे हैं, इन सारे फैक्टर पे डिपेंड करता है। उसी तरह से जिस तरह से इंट की साइज भी सारे फैक्टर पे डिपेंड करती है। तो हमारे कंप्यूटर में, स्पेशली अगर मैं अपने कंप्यूटर की बात करूं जो सिक्सटी फोर बिट मशीन है और क्वाड ब्लॉक में काम में ले रहा हूं, तो मेरे कंप्यूटर पर जो एड्रेसेस है, हर बाइट का जो एड्रेस है, चाहे कोई बाइट पकड़ लो, वो कोई भी एक एड्रेस उठाकर देखूंगा तो उसकी जो साइज आएगी एड्रेस की वो आएगी आठ बाइट। और पॉइंटर क्या पकड़ता है, एक सिंगल एड्रेस तो पकड़ रहा है पॉइंटर, इसी वजह से पॉइंटर की साइज भी क्या आएगी, आठ बाइट आएगी। अगर मैं कहता हूं कि भाई मेरे कंप्यूटर पर, या फिर आपके जो कंप्यूटर मान के चलता हूं आपके पास थोड़ा सा पुराना कंप्यूटर है, आप टर्बो काम में ले रहे हैं, आप बिगनर है, तो बिगनर के केस में क्या होगा, आप टर्बो काम में ले रहे हैं, ठीक है। तो टर्बो जो होता है वो सोलह बिट कंपाइलर होता है, मतलब आपके जो सिस्टम है वहाँ पर जो मेमोरी होगी उसकी साइज जो होगी वो आएगी, एड्रेस की साइज आएगी दो बाइट। तो आप जितने भी पॉइंटर बनाएंगे, कैसे भी पॉइंटर बना लीजिए, पॉइंटर की साइज आपके यहाँ पे फिक्स रहेगी दो बाइट, ठीक है। तो यहाँ तक तो हमें समझ में आ गया। अब क्वेश्चन ये अराइज होता है कि सर पॉइंटर की साइज फिक्स है तो हमने ये क्यों लिखा, आगे इंट क्यों लिखा?
इंट लिखने का मतलब चार होता है ना भाई, इंट क्यों लिखा या फ्लोट क्यों लिखा या डबल क्यों लिखा, तो फिर ये लिखने की जरूरत ही क्या हुई, है ना। तो अब हम लोग उसकी बात करते हैं कि आखिर इंट का क्या इफेक्ट है, ठीक है। तो वापस देखिएगा, जब मैं एस्ट्रिक पी पॉइंटर बनाता हूँ तो पॉइंटर तो पी बनता है और एस्ट्रिक पी क्या बनेगा, एलाइज बनेगा, ठीक है। एलाइज मतलब है कि पी जिस इंटीजर का एड्रेस पकड़ेगा, पी जिस इंटीजर का एड्रेस पकड़ेगा उसको ये नाम मिलेगा। अब ये जो नाम है, है ना, ये कितने बाइट का बनेगा, ये साइज ये बताता है। मतलब एस आर पी जो है वो यहाँ पर चार बाइट का बनेगा, यहाँ पर जो एस टी क्यू है फ्लोट के अकॉर्डिंग चार बाइट का बनेगा, यहाँ पर जो एस्ट्रिक आर है ये इसके अकॉर्डिंग एक बाइट का बनेगा। तो दोस्तों ये जो साइज लिखी जाती है वो अलाइज के लिए लिखी जाती है कि भाई जो नाम बन रहा है वो कितना बड़ा बन रहा है, लेकिन पॉइंटर के लिए नहीं लिखी जाती। पॉइंटर की साइज तो फिक्स है आठ आठ बाइट, ठीक है। तो ये इंटीजर, फ्लोट और ये करेक्टर ये किसके लिए लिखे गए, ये लिखे गए हमारे जो अलाइज हो रहा है उनके लिए। तो आई होप आपको समझ में आया होगा कि पॉइंटर की साइज क्या होती है और जो इससे नया नाम बनता है जिसको हम लोग कहते हैं अलाइज, उसकी साइज क्या होती है। ये दोनों अलग अलग चीज़ है। पॉइंटर चाहे कोई भी पॉइंटर लीजिए उसकी साइज हमेशा फिक्स आएगी। जैसे मेरे कंप्यूटर पर आठ बाइट, आठ बाइट, आठ बाइट फिक्स आता है। तो आप कहेंगे सर ये क्या लिखा हुआ है, फिर ये इंट का क्या इफेक्ट आएगा, यहाँ पर फ्लोट का क्या इफेक्ट आएगा या करेक्टर क्या इफेक्ट आएगा। तो दोस्तों ये जो करेक्टर है ये हमारा इस एलाइज के लिए लिखा गया है, स्टार आर के लिए, ठीक है। तो यहाँ पर जो स्टार आर जो नाम बनेगा वो वन बाइट का होगा। यहाँ पर जो एस टी क्यू नाम बनेगा वो कितने बाइट का होगा, वो चार बाइट का होगा, फ्लोट टाइप का होगा। और यहाँ जो एस टी पी बनेगा वो किस टाइप का होगा, वो इंट टाइप का होगा, मतलब चार बाइट का होगा वो भी। तो ये इनके लिए लिखे गए हैं। अब आप कहेंगे ठीक है, मान भी लेते हैं आपको इस समझ में आ गया है कि एलाइजिस की साइज़ क्या होती है और पॉइंटर की साइज़ क्या होती है। प्रोग्राम में इसको किस तरह से यूज़ करना है, चलो एक प्रोग्राम बना के उसको देख लेते हैं, ठीक है। तो मैं यहाँ पे एक प्रोग्राम बनाऊंगा दोस्तों, ठीक है। यहाँ पर इंटीजर मेन और हैश इंक्लूड वगैरह आप लोग लिख लेंगे दोस्तों, ठीक है। और यहाँ मैंने लिखा रिटर्न जीरो, ये तो हमारा प्रोग्राम का बेसिक आर्किटेक्चर हो गया। फिर मैंने यहाँ लिखा इंटीजर ए, जिसके अंदर मैंने वैल्यू डाल दी, सपोज करो मैंने वैल्यू डाल दी है फाइव, ठीक है। फिर मैंने यहाँ पर लिखा डबल डबल बी, और इस डबल बी में मैंने वैल्यू क्या डाल दी है, आ, इस डबल बी में मैंने वैल्यू डाल दी है सिक्स पॉइंट फाइव, ठीक है। फिर मैंने एक लिख दिया, चलो मैं इसको बाद में समझाऊंगा, थोड़ा सा कॉम्प्लिकेट होगा, करेक्टर से समझाता हूँ आपको ज़्यादा ईजिली समझ में आएगा। करेक्टर मैंने लिख दिया है, आ, एक करेक्टर, चलो एक मैं ले लेता हूँ integer pointer, integer S T P, और एक मैं ले लेता हूँ करेक्टर एस टी क्यू। इसके थ्रू आपको मैं समझाता हूँ कि क्या होने वाला है, ठीक है, आखिर वो अलाइजिंग क्या है और कैसे नाम है, ठीक है। तो सबसे पहले जब आप इंट ए लिखेंगे तो आपके पास में चार बाइट का ए बनेगा। मैं आपको पूरा प्रॉपर ही बना के दिखा रहा हूँ, ठीक है। ये ए है, यहाँ से लेकर यहाँ तक हमारे पास कितनी बाइट है, फोर बाइट है।
ठीक है, तो one two three four five six seven eight, तो ये मेरी पहली बाइट है, फर्स्ट बाइट, ये मेरी सेकंड बाइट है, ये थर्ड बाइट होगी और ये फोर्थ बाइट है, यहाँ से लेकर यहाँ तक ये चार बाइट है, जिसमें मैंने एक बाइट को पूरा खोल के दिखाया है, एक बाइट को पूरा मैंने खोल के दिखाया है। ठीक है, और इसमें वैल्यू डालता हूँ मैं 321, ठीक है, ताकि आपको एकदम प्रॉपरली समझ में आ जाए। तो सबसे पहले 321 को स्टोर करते हैं अपन लोग। ठीक है, तो मैं यहाँ पर लिख देता हूँ one two three four, sorry मैं यहाँ पर सीधा वो नंबर लिख देता हूँ ना, one two four eight sixteen thirty two sixty four one twenty eight two fifty six, और इस तरह से ही चलता रहेगा। ठीक है, अब हमें करना क्या है, अब हमें 321 के बाइनरी बना के डालनी है। देखते जाएगा दोस्तों, तो 256 और 64 ये हो गया 320, ठीक है, और ये हो गया 321। ये है दोस्तों 321 की बाइनरी। अब देखते जाएगा क्या होने वाला है। ठीक है, फिर यहाँ हम लोग बात करेंगे, यहाँ तक मैंने काम कर लिया है, यहाँ पर मैंने ए बनाया चार बाइट का, और जो भी इसका स्टार्टिंग एड्रेस होगा, मान लेता हूँ इसका स्टार्टिंग एड्रेस 100 है, इसका 101 है, एक सौ, एक सौ दो है, 103 है, हमें केवल इससे मतलब है। ये चला जाएगा एंड ए में, किसमें चला गया ये, एंड ए में चला गया। ठीक है, चलिए अब हम लोग बात करते हैं यहाँ पर मैंने पी में डाला ए का एड्रेस। दोस्तों जब आप ऐसा लिखेंगे तो आपके पास में यहाँ पर एक तो बनेगा पी और एक बनेगा एस्ट्रिक पी। ये तो है पॉइंटर, ये तो है आठ बाइट का, और एस्ट्रिक पी जो है वो है हमारा इंट के अकॉर्डिंग, मतलब चार बाइट का। ठीक है, तो होगा क्या, जैसे ही मैं पी बनाऊंगा तो ये रहा दोस्तों पी, ये मेरा पी है। पी में आपने किसका एड्रेस डाला, एंड ए का, मतलब एंड ए में क्या है, सौ है, तो यहाँ पर आ गया सौ, तो वो इस वाली लोकेशन को पॉइंट करेगा, वो इस वाली लोकेशन को पॉइंट करेगा। मैं कलर चेंज कर लेता हूँ, आपको अच्छे से दिखाई देगा। वापस देखिएगा दोस्तों, एंड ए में क्या है, तो आप कहेंगे सर एंड ए में तो सौ पड़ा हुआ है जो इसका स्टार्टिंग एड्रेस है, वही जो सौ पड़ा था वो आपने किस में ट्रांसफर कर दिया, पी में। तो पी में भी कितना आ गया, सौ। तो पी क्या कर रहा है, इस पॉइंट को पॉइंट कर रहा है, इस बाइट को पॉइंट कर रहा है। अब वो यहां से क्या करेगा, यहां से चार बाइट का एस टी पी बनाएगा। तो पहली बाइट, दूसरी, तीसरी, चौथी, मतलब यहां से लेकर यहां तक क्या नाम दे देगा उसको, इसको नाम दे देगा स्टार पी। ठीक है, यहां से इसका नाम दे दिया स्टार पी। फिर मैंने इसको प्रिंट किया, print F, print F percent percent D और स्टार पी। मैंने पूछा भाई स्टार पी की वैल्यू क्या है, तो आपने कहा स्टार स्टार पी पूरा ये है, तो इसकी पूरी वैल्यू क्या होगी, तीन सौ इक्कीस। ठीक है, अब ध्यान से सुनिएगा। अब मैंने लिखा Q equal to and A. ठीक है, तो एंड ए में सौ है, सौ कहाँ डाल दिया, क्यू में डाल दिया। तो दोस्तों ये रहा मेरा क्यू, तो जब आप ऐसा लिखोगे तो यहाँ से भी दो चीज़ बनेगी, एक तो बनेगा क्यू जो कि होगा आठ बाइट का, और एक बनेगा स्टार क्यू जो कि होगा इसके अकॉर्डिंग बोले तो वन बाइट का। ठीक है, तो अब आपने यहाँ पर क्यू बना लिया। ठीक है, अब क्यू में क्या डाला, एंड एक के अंदर जो भी, एंड एक के अंदर क्या हंड्रेड है, तो हंड्रेड किसमें चला गया, क्यू में, तो क्यू में भी क्या आ गया हंड्रेड। अब क्यू भी इसको पॉइंट कर रहा है, ठीक है, क्यू भी इसको क्या कर रहा है, पॉइंट कर रहा है। अब आपने लिखा print F, print F percent D comma S T Q. तो दोस्तों होता यह है कि यहाँ से क्यू, यहाँ से, अब यहाँ से करना क्या है, जैसे क्यू करेगा तो वो एक स्टार क्यू बनाएगा, एस टी क्यू बनाएगा, वो होगा वन बाइट लॉन्ग। तो यहाँ से वो वन बाइट का क्या बनाएगा, स्ट्रिक क्यू। तो वो एक्चुअली में यहाँ से लेकर यहाँ तक क्या बना देगा, एस टी क्यू। ठीक है, ध्यान सुनिएगा, क्योंकि यहाँ पर आपने एस टी क्यू की साइज दे रखी है वन, करेक्टर टाइप का ना ये, तो यहाँ से इसकी वन है जबकि इसकी फोर है। तो होगा क्या दोस्तों, जब आप एस टी क्यू की वैल्यू देखेंगे तो एस टी क्यू केवल इतना ही पढ़ पाएगा, जबकि एस टी पी की बात करूं तो एस टी पी इतना पढ़ता है, इतना पढ़ देगा, ठीक है, और एस टी क्यू केवल इतना पढ़ेगा। तो इसके अकॉर्डिंग आंसर क्या आएगा, इसके अकॉर्डिंग आंसर आएगा सिक्सटी फोर और वन, सिक्सटी फाइव, ये नहीं आएगा। तो ऐसा करेंगे तो आपको आंसर क्या मिल जाएगा, सिक्सटी फाइव। इसका मतलब है कि आपने चार बाइट का नाम जो है, चार बाइट को जो नाम वो एक बाइट से पकड़ा, मतलब एक नाम दिया, एक ही बाइट को नाम दिया है यहाँ पर आपने। यहाँ आपने चार बाइट को चार बाइट का ही नाम मिला है, यहाँ पर आपने चार बाइट को एक बाइट का नाम दिया है। तो इसी वजह से वो चार में से केवल एक बाइट ही रीड कर पाता है। एस टी क्यू जो है वो एक बाइट को ही रीड कर पाता है और एक बाइट का अकॉर्डिंग आपको आंसर मिलेगा। तो इसका आंसर अलग आएगा दोस्तों, ठीक है। तो ये होता है पॉइंटर की साइज को लेकर और पॉइंटर के एलाइज को लेकर साइज को बात, कि जो पॉइंटर की एलाइजिंग है, यह है पॉइंटर का एलाइज, ठीक है। तो इसकी साइज जो है वो हम लोग यहाँ दिखाते हैं, इसकी साइज जो है वो हम लोग यहाँ दिखाते हैं। इसकी साइज तो पहले से ही फिक्स है, पी और क्यू की साइज अगर आप देखेंगे, चेक करना चाहेंगे पी और क्यू की, तो हमेशा आठ ही आएगी। तो यही वो रीज़न है जिस वजह से कहा जाता है कि भाई अगर आपका इंटीजर वेरिएबल है तो इंटीजर पॉइंटर में ही डालें, अगर आपने कैरेक्टर पॉइंटर में डाला तो डल तो जाएगा, लेकिन ये पूरा का पूरा सही आंसर नहीं देगा, क्योंकि चार बाइट का जो नाम है वो आपने यहाँ पर नाम बनाया एक बाइट का, तो आप चार में से एक बाइट ही पढ़ पाएंगे, तो आपको आंसर आधा ही मिलेगा। इसलिए ऐसा मना किया जाता है कि भाई मिसमैच मत करें, जिस तरह का वेरिएबल है उसी तरह का पॉइंटर काम मिले। तो आपने देखा होगा कि मेरे पास में इंटीजर ए है, तो एक इंटीजर पॉइंटर है, एक करेक्टर पॉइंटर है, तो सही आंसर मुझे कहाँ से मिल रहा है, सही आंसर मुझे मिल रहा है इस वाले से, ठीक है। तो इंटीजर वेरिएबल को इंटीजर पॉइंटर में ही डालना चाहिए, ज़्यादा अच्छा रहता है। अगर आप उसको करेक्टर में डालेंगे तो फिर आपका गड़बड़ी हो जाएगी, आंसर आधा ही आएगा। तो दोस्तों ये पूरी बात हुई हमारे पॉइंटर की साइज़ को लेकर कि पॉइंटर की साइज़ फिक्स होती है हर मशीन के लिए, चाहे किसी तरह का पॉइंटर बना ले उसकी साइज़ फिक्स है। मेरे यहाँ पर साइज़ आठ बाइट का पॉइंटर ही बनेगा, चाहे मैं कुछ भी कर लूँ। तो अगर मैं इस क्वेश्चन के अंदर, ठीक है, यहाँ से मैं हटा देता हूँ, ये इसको हटा देते हैं, ठीक है।
इसको हम लोग हटा के अब मैं आपको बात करता हूँ। अब मैं यहाँ पे लिखता हूँ दोस्तों print F print F percent D comma size of A. तो आप कहेंगे सर ए ए का टाइप क्या है, इंट, तो क्या आ जाएगा साइज, चार बाइट है ना, चार आ जाएगा साइज, बी बाइट नहीं लिखा हुआ आएगा। अगर मैं लिखता हूँ print F percent D comma size of Q, तो पहले पी की देख लेते हैं, पी की साइज क्या है, तो ये कहेगा भाई पी की साइज तो फिक्स है आठ byte. Print F percent D size of size of Q, तो ये भी कितने का आएगा, आठ बाइट का आएगा। फिर मैं लिखता हूँ प्रिंट एफ सेम कुछ सेम है, साइज देखता हूँ मैं किसकी, स्टार पी की, तो स्टार पी कितना बड़ा है भाई, स्टार पी चार बाइट का है, तो आंसर आ जाएगा चार। फिर मैं सेम लिखता हूँ print F percent D size of S T Q, तो एस टी क्यू कितना बड़ा है, एस टी क्यू एक बाइट का है। तो इस क्वेश्चन से आपको पता चल जाएगा कि पॉइंटर की साइजेस फिक्स रहती है और इनके जो अलाइज है, जो नाम बन रहे हैं नए, उनकी साइजेस वेरी होती है। तो दोस्तों ये तो था पॉइंटर की साइजेस को लेकर और उनके अलाइजेस को लेकर बात। और मैंने आपको रीज़न भी बताया कि क्यों आखिर पॉइंटर की साइजेस फिक्स रहती है और उनके अलाइज की साइजेस हम लोग फाइनल करते हैं डेटा टाइप से, ठीक है। और इसलिए कहा जाता है कि इंटीजर पॉइंटर के अंदर इंटीजर वेरिएबल को डालें, कोई दूसरा वेरिएबल डालोगे तो पकड़ तो लेगा लेकिन आंसर सही नहीं देता। यही वो रीज़न है। जैसे कि यहाँ पर इस प्रीवियस क्वेश्चन में हमने देखा था कि एस टी क्यू जो है वो आंसर पूरा प्रॉपर नहीं दे रहा था, सही आंसर नहीं दे रहा था, वो आधा आंसर दे रहा था। तो आई होप आपको इस वीडियो में बड़ा मज़ा आया होगा, आपको समझ में आया होगा कि किस तरह से वर्क करते हैं, किस तरह से उनकी साइजेस होती है। इसी मज़ेदार टॉपिक के साथ में हम लोग आज यहाँ पर इस अपने टॉपिक को फिनिश करते हैं। अगली बार फिर एक नए टॉपिक के साथ, मज़ेदार टॉपिक के साथ दोबारा मिलेंगे। तब तक के लिए थैंक यू।